हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 18 वीडियो है इस चैप्टर का। पार्ट 18 वीडियो में प्रश्नावली 6 E पे है और क्वेश्चन नंबर है 11। कह रहा है त्रिभुज पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज है जिसमें पी एम लंब है क्यू आर पर। सिद्ध कीजिए, हमें क्या सिद्ध करना है कि पी एम का स्क्वायर इक्वल टू होगा Q M into M R के। चलिए हम लोग देखते हैं, हम लोग पहले एक समकोण त्रिभुज ले लेते हैं। ये आपका समकोण त्रिभुज हो गया, तो यहाँ पे आपका ये पी हो जाएगा, इसको Q कर देते हैं और इसको R कर देते हैं, है ना, क्योंकि देख रहे हैं कि PM लंब है QR पर, तो यहीं से ना हम लोग लंब खींच सकते हैं, तो इसीलिए मैंने समकोण वाले शीर्ष को P नाम दिया है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर ये आपका क्या हो जाएगा PM, देखो PM लंब हो गया ना QR पर। चलिए, हमारे पास दिया है, क्या दिया है कि त्रिभुज PQR में एंगल P जो है समकोण है 90 डिग्री का है, तथा तथा PM लंब है QR पर। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि PM का स्क्वायर जो होगा बराबर होगा QM इंटू में MR के। देखो PM का जो स्क्वायर होगा वह किसके बराबर होगा, QM इंटू एम आर के। चलिए हम लोग इसको प्रमाणित करके देखते हैं। देखिए हम लोग को ये साबित करने के लिए हमें ये और ये इन दोनों त्रिभुजों को क्या करना होगा, यहाँ पे समरूप करना होगा, ठीक है। तो चलिए हमें इसमें क्या चाहिए, दो कोणों को बराबर दिखाना होगा, तब इन दोनों त्रिभुजों को हम लोग समरूप कर पाएंगे। तो एक तो समकोण हो जाएंगे, एक ये इधर, अब एक और कोण बराबर दिखाने के लिए मैं देखो क्या करता हूँ। हम लोग जानते हैं कि अगर कोई समकोण त्रिभुज दिया है तो समकोण वाले कोण को छोड़कर, ठीक है, बाकी दो कोणों का योग 90 होगा, होगा ना जी। तो हम लोग देखेंगे अगर त्रिभुज पी क्यू आर में, तो हम लिख सकते हैं angle R plus angle Q बराबर में 90। आर और इस क्यू इन दोनों का योग क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा ना जी, इस त्रिभुज समकोण त्रिभुज, क्योंकि पी समकोण है, ये पी 90 डिग्री का है, तो इन दो न्यून कोणों का योग क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा ना। तो हम लोग कह सकते हैं कि समकोण त्रिभुज के दो न्यून कोणों का योग, न्यून कोणों का योग 90 डिग्री होता है। कर सकते हैं, समीकरण एक मान लेते हैं। अच्छा, उसी तरह से हम लोग चलते हैं त्रिभुज पी एम क्यू में, इसमें चलिए इसमें आइएगा तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका समकोण हो रहा है लंब होने के कारण, तो यह वाला कोण और यह वाला कोण, इन दोनों का योग क्या हो जाएगा आपका 90 हो जाएगा ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम लोग एंगल, यह वाला एंगल, तो इसका नाम दे देते हैं हम लोग, क्या हो जाएगा angle M P Q, M P Q और प्लस में एंगल क्यू बराबर में 90 डिग्री। यही कारण होगा, ये ना रीजन होगा। चलिए इसको समीकरण दो कर लेते हैं। समीकरण एक तथा समीकरण दो से, तो यहां से देखो ये दोनों का योग 90, ये दोनों का योग 90, तो हम लोग एक दूसरे के बराबर नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ से कर सकते हैं कि angle R plus angle Q बराबर में angle M M P Q, M P Q और प्लस में angle Q, angle Q angle Q cut जाएगा, तो यहाँ से एंगल आर बराबर हो जाएगा एंगल एम पी क्यू के, ठीक है। एंगल आर ये रहा और एंगल एम पी क्यू ये रहा, ठीक है। तो दोनों त्रिभुज में हमें मिल जाएगा यहाँ से। चलिए हम लोग कर, करते हैं, लेते हैं पहला त्रिभुज, त्रिभुज लेते हैं हम लोग पी एम क्यू, ये वाला। तो इसी के अनुसार चलेंगे, पहले यह कोण लिए हैं, फिर ये समकोण वाला, फिर ये तीसरा शीर्ष लिए हैं। तो उसी तरह से यहाँ हम लोग इस त्रिभुज में किस तरह से लेंगे, तथा त्रिभुज, देखिए यह कोण इस कोण के बराबर होता है, पहले ये शीर्ष लेंगे आर, फिर समकोण वाला एम और फिर आपका पी, इन दोनों त्रिभुजों में देखेंगे। तो हम लोग पहले देख रहे हैं कि एंगल एम पी क्यू बराबर है एंगल आर के, ये तो हमने अभी ऊपर साबित किया है, अभी यहाँ पे ऊपर साबित कर चुके हैं। अच्छा, और क्या हो जाएगा, और दूसरा हो जाएगा ये समकोण वाला लिख लेंगे, ये यहाँ 90 है, ये 90 है, तो यहाँ पे लिख देंगे कि angle P M Q equal to में एंगल आर एम पी, क्या हो जाएगा प्रत्येक 90। तो यहाँ से हमारा त्रिभुज पी एम क्यू समरूप हो जाएगा त्रिभुज आर एम पी के, एंगल एंगल समरूपता से, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि दो समरूप त्रिभुजों के, दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, बराबर होता है, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। और हमें ये साबित करके दिखाना था, तो इसी के अनुसार हम लोग इन त्रिभुजों की भुजाएं लेंगे। तो मान लीजिए इस त्रिभुज का हम लोग भुजा पीएम ले लेते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पी एम हमें पी एम स्क्वायर लिया है तो हम लोग यहाँ पी एम ले लिए, तो इसमें का क्या हो जाएगा, पी एम के अकॉर्डिंग यहाँ पे आर एम आ जाएगा, ठीक है, इक्वल टू में मान लीजिए इसमें हम लोग ये ले लेते हैं आपका क्यू एम, देख रहे हैं ना जो साबित करना इसमें क्यू एम है, देख रहे हैं ना क्यू एम लिए, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा पी एम हो जाएगा। अब यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो हो जाएगा पी एम का स्क्वायर बराबर में क्यू एम इंटू में आर एम। इस आर एम को एम आर भी ले सकते हैं, या P M square equal to Q M और इंटू में एम आर। तो यही नाम में दिखाना था, ये आपका प्रमाणित हो गया। चलिए अब बढ़ा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन बारह नंबर कह रहा है कि दी हुई आकृति में ए बी डी एक समकोण त्रिभुज है, ए बी डी एक समकोण है जिसका एंगल ए समकोण है, एंगल ए 90 डिग्री का है, तथा ए सी जो है ना लंब है आपके बी डी पर, ठीक है, और हमें इन सबको प्रूव करना। चलिए देखते हैं हमारे पास क्या दिया हुआ है कि त्रिभुज ए बी डी एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है जिसमें एंगल ए क्या है आपका समकोण है, तथा ए सी लंब है बी डी पर। तो इन तीनों को सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है क्या सिद्ध करना है, पहले में कह रहा है कि ए बी स्क्वायर जो है ना B C into B D के इक्वल होगा। दूसरे में कह रहा है कि ए सी का जो स्क्वायर है ना वह B C into D C होगा, ठीक है। तीसरे में क्या आप कह रहा है प्रूव करने के लिए कि ए डी का स्क्वायर जो है ना वह बराबर होगा बी डी और इंटू में सी डी के, ठीक है। चलिए तो हम लोग इन एक एक करके सबको प्रमाणित करेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रमाण इसका देखिए, हम लोग एक प्रमेय पढ़े हैं ना जी, पिछले इस वीडियो में मैंने बताया था कि किसी समकोण त्रिभुज के समकोण वाले शीर्ष से कर्ण पर लंब डाला जाता है तो इस प्रकार बने त्रिभुज जो होते हैं वो संपूर्ण त्रिभुज के समरूप होते हैं और परस्पर भी समरूप होते हैं। ये हम लोग पढ़े हुए हैं, उसको डायरेक्ट यूज करके भी हम लोग यहाँ कर सकते हैं, ठीक है। हमने प्रमेय पढ़ा है ना जी, उसके आधार पर हम लोग यहाँ पे बना सकते हैं, इन तीनों को आसानी से साबित कर सकते हैं, लंबा नहीं होगा। नहीं तो फिर क्या करते, एक, नहीं तो दूसरा का तरीका क्या है कि आप एक एक करके देखो, ये ए बी स्क्वायर है, ये वाले भुजा लिया होगा, बी सी ये लिया है और बी डी ये पूरा लिया है। तो हमें क्या करना होगा, ये ये वाला त्रिभुज, कौन सा त्रिभुज, ए बी सी और त्रिभुज, फिर हमें कौन सा त्रिभुज लेना होगा आपका, ये बड़ा वाला, डी बी ए, इन दोनों को समरूप करना होगा तब जाके पहला प्रूफ होगा। उसी तरह दूसरे के लिए हमें ये त्रिभुज और पूरा बड़ा वाला त्रिभुज और फिर तीसरे के लिए ये दोनों त्रिभुज लेना होगा। तो एक एक करके ऐसे आप बना सकते हैं, ठीक है। हम लोग तीनों के लिए ऐसे ले सकते हैं या फिर हम लोग जो प्रमेय पढ़े हैं उसके आधार पर भी बना सकते हैं, ठीक है। तो आप बस भुजा को देखो, दूसरे में क्या कर रहा है, A C square B C into D C के बराबर है, तो ए सी ये रहा, बी सी ये रहा, डी सी ये रहा, यानी कि इन दोनों छोटे वाले को समरूप करना होगा ये दूसरे वाले को प्रूव करने के लिए। तीसरा A D square equal to में बी डी ये पूरा लिया है, तो मतलब ये वाला त्रिभुज, ये छोटा वाला त्रिभुज है, ये पूरा वाला त्रिभुज लेके समरूप करना होगा, तब जाके ये तीसरा वाला हमारा प्रूफ होगा। तो उससे अच्छा है कि हम लोग प्रमेय पर ही कर दें। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे प्रमेय हम लोग पढ़े हैं कि यदि किसी समकोण त्रिभुज के समकोण त्रिभुज के समकोण वाले शीर्ष से शीर्ष से कर्ण पर लंब डाला जाए तो इस प्रकार बने त्रिभुज संपूर्ण त्रिभुज के संपूर्ण त्रिभुज के समरूप होते हैं तथा परस्पर भी समरूप होते हैं, परस्पर भी समरूप होते हैं। समझ गए ना? तो इससे हम लोग आसानी से इसको प्रूव कर पाएंगे। चलिए, तो पहले वाले के लिए देखिए, ठीक है, पहले वाले के लिए हम लोग यहीं से पता कर लेंगे किसको किसको लिया है। देखो ए बी है, बी सी है और आपका बी डी ये पूरा है, तो ये छोटा वाला त्रिभुज और फिर ये बड़ा वाला त्रिभुज लिया होगा। तो हम लोग क्या ले लेंगे, त्रिभुज ए बी सी समरूप होगा। देखो आप ध्यान से देखना, ए बी सी लिए हम लोग, समझे ना। तो ये बड़े वाले त्रिभुज में कैसे लेंगे, तो पहले देखिए, पहले हमने ए लिया है, फिर बी लिया है और फिर सी लिया है, है ना, समकोण वाला लास्ट में लिया है। तो इस बड़े वाले त्रिभुज में पहले डी लेंगे फिर बी लेंगे, क्योंकि इसमें भी आप ए के बाद बी लिए हो, तो डी बी और ए, लास्ट वाला समकोण वाला लास्ट में, त्रिभुज डी बी ए। संगत शीर्षों के अनुसार चलना होगा, ये समरूप होगा, ये हम लोग जानते हैं इस प्रमेय के आधार पर। तो हम लोग ये भी जानते हैं कि दो समरूप त्रिभुजों के दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, बराबर होता है। तो यहां से हम लोग जो पहला प्रमाणित करना है इसमें इसके अनुसार चलेंगे। इसमें का भुजा हम लोग ए बी लेते हैं, तो इसमें ये वाला हो जाएगा डी बी, ठीक है। चलिए समझ रहे हैं ना बात को। अब इस त्रिभुज में बीसी लेते हैं, क्योंकि यहाँ बीसी का यूज किया हुआ है, तो इसमें बीसी लेंगे तो इसमें बी ए लेना होगा। अब या में हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं ए बी बटा B D equal to B C बटा ए बी। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ए बी स्क्वायर बराबर में हो जाएगा बी सी इंटू में बी डी। ये हमारा प्रमाणित हो गया। चलिए अब दूसरे के लिए चलते हैं। तो देखो सेकंड वाला जो प्रूव करना है, ए सी का स्क्वायर ये लिया है इक्वल टू में बी सी इंटू में ये आपका डी सी, ठीक है। तो हमें इन दोनों छोटे वाले त्रिभुजों को लेना होगा। अभी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था, क्या देखा जाए कि इस पूरे त्रिभुज में इसका और इसका योग क्या था, 90 था, देखे थे ना अभी। और फिर हम लोग ये भी देखे थे कि अगर मैं इस छोटे वाले त्रिभुज में देखूं तो इसका और इसका योग 90 हो जाएगा, तो ये दोनों में कॉमन हो जा रहा है, यानी कि यह एंगल इस एंगल के बराबर हो जाएगा, होगा ना। मैं संगत शीर्ष की पहचान कराने के लिए बोल रहा हूं, ठीक है। तो अब अगर आप इन दोनों छोटे त्रिभुजों में ले तो यहाँ पे अगर त्रिभुज मान लो इस त्रिभुज को ऐसे लेते हैं A B C, A B C, ठीक है, समकोण वाला लास्ट में ले रहे हैं, तो यहां पर और ये ये इसके बराबर है ना जी, तो उसी के अनुसार इसमें नाम क्या लेंगे, डी ए सी, त्रिभुज डी ए सी, ये समरूप होगा इस प्रमेय के अनुसार समरूप होगा। और जब समरूप होगा तो फिर वही लिखेंगे कि दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो यहां पर किस तरह से ले लेंगे, हमें जो दूसरा साबित करना है उसको देख लो पहले। ए सी स्क्वायर बराबर B C into D C, A C square किसके बराबर है, बी सी इंटू डी सी के। चलिए अब इसी के अनुसार लेंगे। अगर मैं इसमें ए सी ले लेता हूं, ए सी, तो यहाँ पे डी सी हो जाएगा, अगर मैं इस त्रिभुज में आपका BC ले लेता हूं तो यहां पर आपका AC हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, AC स्क्वायर बराबर में हो जाएगा BC इंटू में DC। चलिए अब तीसरे के लिए बात कर लेते हैं। तीसरा के लिए, तीसरा में हमें क्या दिखाना है, तो AD स्क्वायर जो है ना, AD स्क्वायर बराबर है BD और इंटू में आपका CD, यानी कि देखो ये छोटा वाला त्रिभुज और ये पूरा बड़ा वाला त्रिभुज लेना होगा, तो हम लोग उसी के अनुसार चलेंगे। त्रिभुज अगर मान लो मैं इसमें ले लेता हूं ADC और ये बड़े वाले त्रिभुज में उसी के अकॉर्डिंग देखो यहाँ पे AD और फिर C लिया है, समकोण वाला लास्ट में लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर BDA हो जाएगा, D को बीच में रख देंगे ना संगत, त्रिभुज BDA समरूप होगा। अब यहाँ पे जब ये समरूप होगा तो ये लिख सकते हैं कि दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाओं का अनुपात, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, बराबर होता है। तो उसी के अनुसार इसमें भुजा लेंगे जो हमें प्रूव करना है। तो प्रूफ में जो है हमारा A D square equal to A D square equal to B D into में सी डी है, ठीक है। तो उसी के अनुसार यहाँ पे लेंगे, इसमें हम लोग ले लेते हैं ए डी, तो इसमें क्या हो जाएगा, बी डी हो जाएगा। अच्छा, इसमें फिर मैं ले लेता हूं आपका ये सी डी है ना, सी डी का यूज है, देखो जो प्रूव करना है उसमें इक्वल टू में यहाँ पे सी डी है, तो इसलिए मैंने सी डी ले लिया है। इसमें का अगर सी डी ले लेता हूं तो इसमें का क्या हो जाएगा, ए डी हो जाएगा ना, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, A D square equal to में बी डी इंटू में सी डी, यही ना हमें प्रमाणित करना था, तो हमने तीनों का तीनों इसका प्रमाणित करके दिखा दिया, या तो समरूप करके कर देते या फिर हम लोग एक प्रमेय जो पढ़े उसी के आधार पर लिख दिए। अगला क्वेश्चन देखिए thirteen number, A B C एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए सी बी सी के बराबर है, यदि A B square equal to two A C square, तो सिद्ध कीजिए कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। चलिए हमारे पास क्या दिया हुआ है, दिया है कि त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है और इसमें ए सी जो है ना आपके बी सी के बराबर तथा दिया हुआ है कि ए बी का स्क्वायर बराबर है टू ए सी के स्क्वायर, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, सिद्ध करना है कि त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है। चलिए अब इसका प्रमाण देखिए। हमारे पास दिया हुआ है कि ए बी स्क्वायर बराबर है टू ए सी स्क्वायर के, तो हम लोग यहाँ ए बी स्क्वायर बराबर में लिख सकते हैं A C square plus A C square, ऐसे कर सकते हैं ना दो बार। अब देखिए हम लोग क्या करते हैं कि आप देख रहे हैं कि ए सी बी सी के बराबर है, तो एक को बी सी कर देते हैं और एक को ए सी ही रहने देते हैं। क्यों ऐसा किए? क्योंकि हमारा ए सी जो है ना बी सी के बराबर है। तो हम लोग देख रहे हैं कि त्रिभुज के एक भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर हो रहा है। तो जिस भुजा के वर्ग के बराबर इन दो भुजाओं के वर्गों का योग हो रहा है तो उस भुजा के सामने वाला कोण समकोण हो जाएगा, यानी कि ये बड़ी भुजा होगी ना, तो बड़ी भुजा के सामने वाला कोण क्या हो जाएगा, समकोण। जिसकी इस भुजा के सामने वाला कोण कौन होगा, सी होगा, तो एंगल सी बराबर में हो जाएगा 90। कैसा हुआ? तो यहाँ लिख सकते हैं कि पाइथागोरस प्रमेय के विलोम से, प्रमेय के विलोम से, ठीक है। तो जब एंगल सी 90, एक कोण 90 डिग्री का हो गया, अतः कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है, ये हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। समझ गए ना। चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं 14 नंबर। समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी में ए बी ए सी के बराबर है तथा बी डी लंब है ए सी पर। चलिए यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं, एक समद्विबाहु त्रिभुज बना लेते हैं, ठीक है। ए बी सी, इसमें क्या है, ए बी जो है ना ए सी के बराबर है, और क्या कह रहा है कि बी डी एक लंब खींचा गया है ए सी पर। चलिए हम लोग इस पर एक लंब खींच देते हैं बी डी। तो सिद्ध करना है हमें इसे। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है और क्या सिद्ध करना है। दिया है कि त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी जो है ना ए सी के बराबर है तथा बी डी लंब है ए सी पर। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि B D square minus C D square बराबर में है टू सी डी इंटू में ए डी। चलिए अब हम लोग इसका प्रमाण देखते हैं। यहाँ B D square minus C D square क्या कर रहा है, two into C D into में ए डी के बराबर होगा। चलिए इसका प्रमाण देखिए। यहाँ पे इस त्रिभुज में हम लोग चलते हैं, त्रिभुज किस में, ए बी डी में।
यहाँ पे ये समकोण होगा, लंब है ना ये, तो समकोण होगा, तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि आपका जो बी डी स्क्वायर होगा, समझिए यहाँ पे ये लंब है, लंब का स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, कर्ण के स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर हो जाएगा ना। कैसे, पाइथागोरस से, पाइथागोरस प्रमेय से। चलिए अब देखिए बी डी स्क्वायर बराबर में देखो ये ए बी किसके बराबर है, ए सी के बराबर है, तो यहाँ पे ए सी कर देते हैं क्योंकि ए बी का कहीं इसमें यूज नहीं है, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि ए बी ए सी के बराबर, इसलिए ऐसा कर दिया। बी डी स्क्वायर बराबर में मैं इस ए सी को चाहूं तो C D plus A D नहीं ले सकता हूं, ले सकता हूं बिल्कुल, इसे लिख देता हूं सी डी और प्लस में ए डी का होल स्क्वायर और माइनस का ए डी स्क्वायर। ऐसा क्यों किए, क्योंकि जो यहाँ प्रूव करना है, देखो यहाँ सी डी ए डी है, तो इस ए सी को हटा दिए हम लोग, ए सी को हटाकर हम लोग C D plus A D कर दिए, कर सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा दो तो यहाँ हो जाएगा बी डी स्क्वायर बराबर में यहाँ सी डी का स्क्वायर प्लस ए डी का square minus two, sorry plus में है ना, plus two C D into A D और minus A D square. A plus B का whole square A square plus B square plus two A B, तो ये देखो इसे कट जाएगा, ये प्लस वाला के इधर माइनस का, तो B D square minus C D square किसके बराबर हो गया, two C D into A D के। तो यही ना हमें प्रमाणित करके दिखाना था, हमने दिखा दिया। चलते अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, कह रहा है ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है, सिद्ध कीजिए कि इनके चारों भुजाओं के वर्गों का योग इनके विकर्णों के वर्गों के योग के बराबर होगा, यही ना हमें दिखाना है। चलिए तो पहले हम लोग एक समचतुर्भुज यहाँ बना लेते हैं, ठीक है, मैं यहाँ एक समचतुर्भुज बना लेता हूँ। समचतुर्भुज के बारे में ऑलरेडी हम लोग जानते हैं कि समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, इतना तो पता है ना जी। चलिए ये याद रखिएगा, हम इसके विकर्ण को भी मिला देते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम लोग ओ देते हैं। चलिए हमारे पास क्या दिया हुआ है, सिर्फ दिया हुआ है कि ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है, समचतुर्भुज है, ये दिया हुआ है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि A B square plus B C square, sorry A B square plus B C square plus C D square plus D A square किसके बराबर हो जाएगा, A C square plus B D square के। चलिए अब हम लोग इसका प्रमाण देखते हैं। हम लिखेंगे कि हम जानते हैं, हम जानते हैं कि समचतुर्भुज के विकर्ण, समचतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को, एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। ठीक है, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं। तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं कि एंगल ए ओ बी बराबर एंगल बी ओ सी बराबर एंगल सी ओ डी बराबर एंगल ए ओ डी, सभी क्या होंगे, 90 हो जाएगा। समकोण पे समद्विभाजित करते हैं ना, तो ये सभी 90 90 हो जाएंगे। और यहाँ पर यह इसके बराबर होगा और यह वाला इसके बराबर हो जाएगा। तो हो जाएगा ये भी साथ में कि ओ ए बराबर में ओ सी या हाफ ऑफ ए सी भी लिख सकते हैं, समझ रहे हैं ना, तथा ओ बी बराबर में ओ डी या हाफ ऑफ बी सी भी ऐसे B D, sorry half of B D भी यहाँ लिख सकते हैं। ठीक है, ये दोनों इक्वल होंगे यानी पूरे के हाफ होंगे। चलिए अब इसके बाद चलते हैं, पहले चलते हैं त्रिभुज ए ओ बी में। हमें जो साबित करना है तो इनमें भुजाओं को लेना होगा, तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं जब ये समकोण हो रहा है तो यह कर्ण हो जाएगा इस त्रिभुज ए ओ बी के लिए, तो ए बी स्क्वायर किसके बराबर होगा, O A square plus O B square के। पहला समीकरण पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। चलिए इसी तरह त्रिभुज बी ओ सी में चलिए, बी सी स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, O B square plus O C square के, ये भी आपका पाइथागोरस प्रमेय से। फिर त्रिभुज सी ओ डी में आइए, तो यहाँ पर आपका सी डी स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, O C square plus O D square के। समीकरण तीन हो गया, ये भी आपका पाइथागोरस प्रमेय से। त्रिभुज ए ओ डी में चलिए, ए ओ डी में आपका डी ए का स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, तो डी ए का स्क्वायर हो जाएगा ओ डी स्क्वायर और प्लस में ओ ए स्क्वायर के, ये भी आपका पाइथागोरस प्रमेय से हो जाएगा। समझ गए ना। आप चारों को जोड़ देते हैं क्योंकि जो हमें साबित करना है इसमें यही दिया हुआ है, तीन चारों का योग ही ना दिया है। चलिए तो हम लोग चारों समीकरणों को जोड़ लेते हैं। समीकरण एक, दो, तीन तथा चार को जोड़ने पर चलिए जोड़ते हैं, तो हो जाएगा A B square plus B C square plus C D square plus D A square बराबर में O A square plus O B square plus O B square plus O C square plus O C square plus O D square plus O D square plus O A square. तो एल एच एस में तो आ गया, आर एच एस सिंप्लीफाई करना होगा। यहाँ two O A square, two O C square, two O O D square और प्लस टू ओ बी स्क्वायर हो जाएगा। सब दो दो बार है। चलिए अब देखिए, हम लोग ऊपर दिखाए हैं कि आपका O A O C half of A C है और ओ बी ओ डी जो है हाफ ऑफ बी डी है, तो उसी के अनुसार हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। ओ ए को हाफ ऑफ ए सी का स्क्वायर कर दे हम, इसको भी हाफ ऑफ ए सी का स्क्वायर कर दो, ओ सी ओ सी को हाफ ऑफ ए सी कर देंगे ना, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिए। उस तरह ओ डी को मैंने बताया था अभी हाफ ऑफ बी डी होगा, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दो। और यहाँ पर ओ बी को हाफ ऑफ, ये टू पहले से है यहाँ पर, हाफ ऑफ बी डी कर देंगे, इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिए। चलिए अब इसको सॉल्व करते हैं। Two into one by four A C square, two into one by four A C square, two into one by four B D square और यहाँ पर two into one by four B D square हो जाएगा। तो इसे काटेंगे, one by two, one by two, one by two, one by two. तो आप देखो half of A C, half of A C square, देखो ना, half of A C square, half of A C square, तो ए सी स्क्वायर हो जाएगा ये दोनों मिलके, और यह दोनों भी मिलके half B D square, half B D square मिलके क्या हो जाएगा, बी डी स्क्वायर हो जाएगा। तो हमने यहाँ साबित कर दिए ना, इसलिए लिख सकते हैं कि A B square plus B C square plus C D square plus D A square बराबर में A C square plus B D square. यही ना मैं प्रमाणित करके दिखाना था, हमने दिखा दिया। तो अब इस वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है PATH FINDER CLASSES Chapra, दूसरा है आपका Bharati Bhawan रविकांत सर, रविकांत सर, और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।